अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को चोट पहुंचाने के लिए आदमी भेजने से लेकर हाफ मर्डर का केस, MC Stan की जिंदगी कंट्रोवर्सी से लबालब भरी हुई है। अब वो दिखाई दे रहे हैं Bigg Boss के घर में। आइए जानते हैं Bigg Boss के घर में आने से पहले कैसी थी MC Stan की जिंदगी और कैसे कैसे कंट्रोवर्सी से जुड़े हैं MC Stan. Hello guys, welcome to First India Telly. मैं हूं आपकी host Sonia Jaiswal. Rapper MC Stan जो इस वक्त Bigg Boss 16 सीजन में नजर आ रहे हैं, उनकी लाइफ हमेशा विवादों से घिरी हुई रही है। चाहे वो बात उनके सॉन्ग के लिरिक्स में इस्तेमाल किए जाने अब्यूजिव लैंग्वेज की हो या अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को असॉल्ट करने के लिए लड़कों को भेजने की हो या फिर उन पर हाफ मर्डर का केस होने की हो। आज हम MC Stan की लाइफ से जुड़ी इन्हीं कंट्रोवर्सीज के बारे में बात करेंगे। MC Stan जिन्होंने अपने करियर की शुरुआत 12 साल की उम्र में एक कव्वाली परफॉर्मर के तौर पर की, उन्हें पॉपुलैरिटी मिलनी तब शुरू हुई जब उन्होंने अपना इंटरेस्ट रैप की ओर स्विच किया। उन्होंने अपने रैप सॉन्ग वटा के जरिए पॉपुलैरिटी का स्वाद चखा, जिस पर अब तक 21 मिलियंस जितने व्यूज आ चुके हैं। साथ ही उन्होंने एमीवे बंटाई के साथ जो डिसिंग रैप बैटल किया था, उस चीज़ ने भी लोगों का खूब ध्यान खींचा। MC Stan के दो पॉपुलर एल्बम हैं, इंसान और तड़ीपार, जिसे सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है। जी हाँ, MC Stan की लाइफ में एक ऐसा भी मोड़ आया था जहां पर उनकी कुछ लोगों के साथ बहुत ज़्यादा लड़ाई हो गई थी। लड़ाई इतनी बढ़ गई कि उन पर हाफ मर्डर का केस तक हो गया। इस केस की वजह से उन पर कंप्लेंट फाइल हुई और उन्हें तड़ीपार कर दिया गया। जब वो वापस आए तो उन्होंने अपनी इसी लाइफ के इंसिडेंट से जुड़ा तड़ीपार एल्बम लॉन्च किया। साथ ही उनका सॉन्ग खुजामत उनकी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट भी है। MC Stan हमेशा से अपनी बस्ती वाली लाइफ से निकलकर इस तरह से आगे बढ़ना और शोहरत हासिल करना, इस घटना पर काफ़ी ज़्यादा ओपन रहे हैं। अपने स्ट्रगल को वो शेयर करते हुए नजर आते हैं। उनका स्ट्रगल और उनकी सक्सेस की स्टोरी वो अपने फैंस संग शेयर करते ही आए हैं। इनफैक्ट वो खुद को बस्ती की हस्ती कहकर बुलाते हैं। सोशल मीडिया पर इन्हें लेकर अच्छा खासा क्रेज देखने को मिलता है। इनके फैंस इन्हें खूब ज़्यादा पसंद करते हैं और MC Stan के स्टाइल को भी इनके फैंस कॉपी करते हुए नजर आते हैं। रिक्शा में सोने से लेकर लग्जरी कार चलाने तक MC Stan अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुके हैं। MC Stan जिनका असली नाम अल्ताफ शेख है, वो एक गरीब परिवार से आते हैं। MC Stan के पिता ने उन्हें उनके करियर में कभी सपोर्ट नहीं किया। वो अक्सर MC Stan को रैप से ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने के लिए कहा करते थे। लेकिन एक दिन वो भी शांत हो गए जब उन्होंने अपने बेटे अल्ताफ को सफलता की ओर आगे बढ़ते हुए देखा। आज उनके पास अस्सी हजार तक के जूते हैं। ये एक सोशल मीडिया पर वीडियो है जो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, जब MC Stan ने अपने जूतों के बारे में बात कही थी। आपको बता दें, Bigg Boss में भी उन्होंने अपने जूतों के बारे में यहाँ बात की थी, साथ ही उनके यूनिक स्नेक चैन को भी लेकर उन्होंने बताया था, जिसकी कीमत करोड़ों में है। उन्होंने इस बात का खुलासा भी किया कि उनकी माँ उन्हें Bigg Boss में देखने के लिए सत्तर हज़ार का टीवी खरीद चुकी है। इन्हीं सब शौक और स्ट्रगल के अलावा MC Stan की लाइफ में खूब कंट्रोवर्सीज भी रहे। उन्हें अक्सर उनके गानों में अब्यूजिव लैंग्वेज का इस्तेमाल करने के लिए क्रिटिसाइज किया जाता है। MC Stan ने अपने एंगर इश्यूज को लेकर भी बात की है, जिससे लड़ने के लिए वो दवाइयों का सहारा लेते हैं। आपको बता दें कि MC Stan के सभी विवादों में से उनके फैंस के लिए वो वक्त तब ज़्यादा हैरान कर देने वाला था जब उनकी एक्स गर्लफ्रेंड आजुमा शेख ने उन पर असॉल्ट का आरोप लगाया था। उन पर आरोप था कि MC Stan ने अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को चोट पहुंचाने के लिए कुछ आदमी को भेजा है। दरअसल उनके ब्रेकअप के बाद MC Stan ने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी एक्स गर्लफ्रेंड का एड्रेस पोस्ट कर दिया था, जिस वजह से काफ़ी सारे लोगों ने आजुमा को तंग करना शुरू कर दिया और उन्हें रेप तक की धमकी मिली। इसके बदले में आजुमा ने भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर MC Stan और उनके मैनेजर का एड्रेस पोस्ट कर दिया। MC Stan ने अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर दी और तब उन्होंने आजुमा को चोट पहुंचाने के लिए गुंडों का इस्तेमाल किया और आजुमा की तरफ उन्हें भेज दिया। रिपोर्ट्स की माने तो उन लोगों ने आजुमा को इस तरह से असॉल्ट किया कि उनके चेहरे पर चोट तक आ गई। इसके बाद आजुमा ने पुलिस में कंप्लेंट फाइल की MC Stan के खिलाफ, जो कि एक असॉल्ट केस था। अब इन्हीं सब कंट्रोवर्सीज के बाद Bigg Boss के घर में MC Stan आए हैं। Bigg Boss के घर में आने के बाद MC Stan अब तक वो वाइब फील नहीं कर पाए हैं जो वो उम्मीद कर रहे थे शो से। वहीं उन्होंने शो से जाने की और अपने घर वालों को मिस करने की बात भी कही है, लेकिन उन्हें सोशल मीडिया पर खासा अप्रिसिएशन भी मिल रहा है। जिस तरह से वो अपनी फ्रेंड गोरी नागोरी और अन्य सदस्यों का साथ देते हैं और उनके लिए स्टैंड लेते हैं, उस वजह से उनको खूब फैन का सपोर्ट मिल रहा है और वो खासा पॉपुलर हो रहे हैं। अभी फ़िलहाल तो वो प्रियंका के पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि प्रियंका आए दिन उनको टॉन्ट मारती रहती है। प्रियंका को लेकर भी उन्होंने वो फैसला ले लिया है कि आगे जाकर जब भी उन्हें मौका मिलेगा वो प्रियंका से बदला ज़रूर लेंगे। Bigg Boss के घर में MC Stan को आप कितना पसंद करते हैं और उनके बारे में आपको ऐसी कौन सी क्वालिटी है जो आपको पसंद आती है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको MC Stan पसंद नहीं है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बता सकते हैं। टेलीविज़न की दुनिया से जुड़ी लेटेस्ट खबरें जानने के लिए First India Telly को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं।